शर्म की बात है, तुमने मेरे साथ धोखा किया है। सज्जन योद्धा ऐसा नहीं करते।
हाँ, ये सच है। हाँ, मैं एक औरत हूँ और मैं थोड़ी भी सज्जन नहीं।
तुम्हें क्या चाहिए आखिर?
जैसे मैंने कहा, मैं चाहती हूँ अपने सैनिक पीछे लो जनरल।
मेरी जान खतरे में है। अपने देश को बचाने के लिए, अपने सैनिकों को बचाने के लिए मैं मरना पसंद करूंगा, समझी तुम?
तुम बहुत बेहुदा हो। तुमने हजारों लोगों की जान ली है, खुद को सच्चा मानते हो। हाँ, मैं देखूंगी तुम सच में सच्चे हो या नहीं। शुनहुआ।
हाँ।
जनरल,
अब देखो, तुम्हारे आदमी खाना खा रहे हैं, जबकि मेरे आदमी युद्ध की तैयारी कर रहे हैं। ये इशारा युद्ध की तैयारी करने की सूचना दे रहा है। जब दूसरा इशारा बाहर आएगा, हमारा सैन्य तुम पे आक्रमण करेगा। उस वक्त तुम्हारा सैन्य प्रमुख के बगैर होगा। तुम ये लड़ाई हार जाओगे।
युद्ध के समय तुम नहीं लड़ सकती। राजकुमारी ने सम्राट के नियमों का उल्लंघन किया है। क्या तुम मजाक बनने से डरती नहीं हो?
नहीं डरती। सैन्य वापस ले लो, वरना आक्रमण करूंगी।
एक बात सुन लो, युद्ध में मरना ही सैनिक की किस्मत है।
तुम्हारे एक निर्णय पर हजारों लोगों की जानें निर्भर है। हाँ ठीक है जनरल, तो अब तुम अपने सैनिकों को आखिरी बार देख लो।
हाँ ये लो, तुम भी खाओ।
अरे जाम का लुत्फ उठाओ यार।
हाँ तुम भी खाओ।
अरे मुझे भी दे दो।
अरे मुझे भी दो।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है।
लो लो पियो, खाओ, खाते रहो।
साथियों, नेताओं ने युद्ध की घोषणा कर दी। हम लोग शांति से खाना खा रहे हैं।
बहुत अच्छे, खाओ खाओ खाओ।
इस बात पर चलो जाम टकराए।
ये लो। अरे वहां क्यों रखते हो? ये लो खाओ, उठाओ।
हाँ हाँ लो।
हाँ पियो,
हाँ क्या बात है, बढ़िया। हाँ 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 खा लो खा लो, तुम खा लो।
आराम से।
अरे थोड़ा इधर भी दो। हाँ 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 ठीक है।
हाँ अरे वाह,
नहीं अच्छा युद्ध अच्छा लड़ रहे हैं आप।
बहुत ही स्वादिष्ट।
जनरल आ गए हैं, जनरल आ गए, जनरल आइए, खाना जनरल आ गए, जनरल आ गए, जनरल आइए, आप भी खाना खाइए।
अरे जनरल आ गए, आइए आप भी खाइए।
जनरल प्लीज जनरल आइए, कुछ खा लीजिए जनरल।
जनरल के लिए जल्दी करो, आइए आइए जनरल आइए, नहीं जल्दी करो।
आप भी आइए जनरल, खाना खाइए जनरल।
हाँ अच्छा सा खाना बनाओ जनरल के लिए।
जनरल आपसे मिलकर खुशी हुई।
चलो आओ। हाँ जनरल आइए, खाइए आइए।
शुनहुआ। हाँ।
रुक जाओ।
मैं सेना वापस लेता हूं।
जनरल सैनिकों की जान को प्रतिष्ठा से ऊपर मानता है। मैं प्रशंसक हूं।
तो क्या अब मैं जा सकता हूं?
नहीं।
तो तुम हमारा अपहरण करोगी?
तुम्हारा नहीं, पर इसका। तुम जाकर संदेश दे सकते हो। जब तुम्हारी सेना पीछे पड़ेंगी मैं उसे छोड़ दूंगी। उसे ले जाओ।
जनरल,
सेवा के लिए धन्यवाद।
जनरल,
चलो।
मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं।
क्यों?
कर दो,
क्यों? क्यों?
हाँ, सैनिक तो भाग रहे हैं। अगर ये चालाक होते तो आक्रमण नहीं करते। सैनिकों पर नजर रखो, अगर उन्होंने आक्रमण किया तो उन्हें मार दो।
हाँ, हटो हटो, पीछे हटो, रास्ता दो, निकलने दो मुझे। महाराज, महाराज, क्यों ने हमें पीछे छोड़ दिया है? हमें आक्रमण करना होगा। सही कहा।
सही कहा, चलो। हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। अगर हमने ऐसा किया तो।
तो क्या हम ऐसे ही क्यों को जीतने दे देंगे?
जनरल, इस मामले में आप क्या कहेंगे?
भाग्य और दुर्भाग्य एक के बाद एक आता है।
ये भाग्य दुर्भाग्य की बात करने का वक्त नहीं है। सही कहा।
सही कहा।
सब्र करो सभी लोग। जनरल की दुश्मनों के हाथों पकड़े गए हैं और अब हम सब आक्रमण करने का जोखिम नहीं उठा सकते। समझ गए ना तुम?
तो हम सिर्फ बैठे रहें और कुछ ना करें?
सभी सैनिकों,
जी महाराज।
जी हाँ।
हमारा सैन्य बीस मील दूर जाएगा और आदेश की प्रतीक्षा करेगा। मैंने हमारे की के हर बाइलिंग को खत भेजा है और मुझे लगता है कि हम जल्द ही निकलेंगे।
हाँ।
जू ने अपना सैन्य पीछे ले लिया।
देखकर लग रहा है जनरल क्यू को बंदी बनाकर अच्छा किया।
मुझे छोड़ने का क्या इरादा है, ये बताओ मुझे तुम।
शांत हो जाओ जनरल, जब तुम्हारा सैन्य दूर जाएगा मैं खुद तुम्हें वहां जाकर छोड़ूंगी। जनरल को छोड़ दो,
राजकुमारी,
खोल दो।
हमने जाल बिछाया है और हम सब सुरक्षित हैं। तुम भाग नहीं सकते।
ये सही है,
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, शाबाश, चलते रहो,
क्या बात है। बहुत अच्छे,
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा खेल रहे हो। अरे यार मजा आ गया इसका खेल खेल के। चलो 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 चलो, लगे रहो, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। एक बार और, एक बार और, हाँ, एक बार सीधे निशाने पे।
देखो हमारे सैनिक कितने खुश हैं, उन्होंने अपनी सेना को पीछे छोड़ दिया।
हाँ हाँ सही है, खेल लो। अरे नीचे, बहुत बढ़िया खेल रहे हो तुम लोग।
बिल्कुल।
अरे वाह, मजा आ गया।
राजकुमारी,
बहुत बढ़िया, बहुत
हुआशन, अब तुम ठीक हो?
बहुत बढ़िया, चलते रहो।
शुन हुआ, इसे दो महीने की तनख्वाह दो और उसे अपनी बेटी से मिलने भेज दो।
सही कर रहे हो तुम,
जैसा आप कहे।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
आपके दयालुपन के लिए धन्यवाद।
तो ये वापस कब आएगा?
तुम बस घर रहो न्यू न्यू के साथ और उसे बढ़ते हुए देखो।
अरे संभल के। हाँ वाह, बहुत बढ़िया,
धन्यवाद राजकुमारी, धन्यवाद।
अरे वाह,
उठो और घर जाओ।
नालायक, बेशरम, नालायक कहीं की।
शांत हो जाइए महाराज।
वो मेरी छोटी बहन है, पर उसने सबके सामने नियमों का उल्लंघन किया है, वो भी की को नीचा दिखाने के लिए। मैं रॉयल कोर्ट को जवाब नहीं दे सकता और मैं सभी राज्यपालों को भी जवाब नहीं दे सकता। क्या होगा अगर सभी राज्यपालों ने इसे ही ध्यान में रखकर की पर आक्रमण किया? हाँ, तो बताओ क्या कर सकते हैं हम? हम्म,
महाराज, शाही अदालत के नियमों के हिसाब से आसपास की रियासतों से हमारी संधि है। वो हम पर यूं ही आक्रमण नहीं कर सकते। अगर ऐसा किया उन्होंने तो ये अदालत के आदेश का उल्लंघन होगा।
वो कैसे?
महाराज, ये तो तय है कि प्रशासनिक दबाव में आकर जनरल की जिंग अपना समर्पण कर देगा। और अब महाराज की ने की लियांग को युद्ध का सेनापति बना दिया है। अगर अब वो शिकायत करते हैं तो हमारे पास उसका जवाब होना चाहिए अदालत के सामने।
कीलियांग कैसे खुद को हवाले करेगा?
महाराज, क्वी लियांग को हमें महल में बुलाना चाहिए, उसका पूरा सम्मान करना चाहिए हमें, और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि वो हमारे सामने अपना आत्मसमर्पण कर दे। उसके सामने कोई रास्ता नहीं, सिर्फ समर्पण ही उसे बचा सकता है।
एक में निर्णय है। मेरा आदेश हर जगह फैला दो। जियांगली को जनरल को ले जाने दो और उसके बाद मैं उसे सजा दूंगा।
जनरल क्यू, मेरे पास आपको बताने के लिए खबर है।
मैं सुन रहा हूं, बोलिए।
सम्राट आपको बुला रहे हैं।
मुझे उम्मीद इसी की थी।
उसने सम्राट को ये कहा है कि तुमने क्यू के सामने हार मान ली है और मुख्यमंत्री का रूप ले लिया है। वो ऐसा कैसे कर सकता है?
सब तुम्हारी वजह से हुआ है।
शिनहुआ, मेरा टोकन लो और जनरल क्यू को आज ही वापस भेज दो।
हाँ। क्या? पर
यह आदेश है।
हाँ ठीक है।
तुम ऐसा क्यों कर रही हो?
तुम मेरे बुलाने पर आए हो, मैं तुम्हें शर्मिंदा होने नहीं दूंगी।
लेकिन तुम महाराज को कैसे समझा पाओगी?
वो मेरी जिम्मेदारी है, मेरी चिंता मत करो।
रुक जाओ, मैं तुम्हारे साथ चलने को तैयार हूं। अब जब सबको यह लगता है कि मैंने सरेंडर कर दिया है, तो मेरे पास सफाई देने के अलावा और कोई चारा नहीं है।
तुम सेना का नेतृत्व कर सकते हो, उसके बाद अफवाह ऐसे ही गायब हो जाएगी।
मैं एक बार अपनी सेना को पीछे खींच चुका हूं, समझी तुम? मैं एक और झूठा वादा सबसे नहीं कर सकता हूं। अब महाराज ने मुझ पर एक कलंक लगाया है, तो मेरे माथे से इस कलंक को उन्हें ही हटाना पड़ेगा।
चिंता मत करो जनरल, मैं जब सच बताऊंगी हमारे सैनिक शहर को बचाएंगे। जू की सेना को हमला करने से रोक लो। जाओ और घोड़ों को तैयार करो।
हाँ।
शिनहुआ, तुम चलो मेरे साथ लिंजी के पास।